शिक्षा इंसान का सबसे अच्छा दोस्त है। एक शिक्षित इंसान हर जगह सम्मान पाता है। शिक्षा सुंदरता को भी पराजित कर सकता है। नमस्कार, मैं हूं मोहित Kamal Shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। और आज का राशिफल यानी कि 25 अगस्त के इस विशेष एपिसोड में साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज तारीख 25 अगस्त 2022 है और दिन गुरुवार का है। आज के विशेष उपाय में दिशाशूल क्या होता है? अक्सर आपने मुझे पंचांग में दिशाशूल दोष के बारे में बात करते सुना है। दिशाशूल होता क्या है, इसके ऊपर आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूं इस एपिसोड के अंत में। पंचांग की बात करते हैं तो संवत दो हज़ार उन्यासी यानी कि 2079 का भाद्रपद कृष्ण पक्ष चल रहा है। त्रयोदशी तिथि है सुबह के दस बज के सैंतीस मिनट तक, जिसके बाद में चतुर्दशी तिथि आरंभ होगी। पुष्य नक्षत्र रहेगा दोपहर के चार बज के पंद्रह मिनट तक, जिसके बाद में आश्लेषा नक्षत्र आरंभ होगा। आज कर्क राशि का चंद्रमा रहेगा और वहीं पे राहुकाल का समय, जिसमें माना जाता है कोई भी शुभ काम नहीं किया जाता, कोई भी मांगलिक काम की शुरुआत नहीं होती, वो समय रहेगा दोपहर के डेढ़ बजे से लेके तीन बजे तक। वहीं पे शुभ चौघड़िया मुहूर्त जो है, जिसको कि हम बोलते हैं हर मांगलिक काम के लिए अच्छा है, हर शुभ काम, हर शुभ यात्रा, हर शुभ बिजनेस के लिए अच्छा है, यात्रा आरंभ करने के लिए अच्छा है, वो रहेगा सुबह के छह बज के अठारह मिनट से सात बज के अड़तालीस मिनट तक और वापस से दोपहर में बारह बज के अट्ठारह मिनट से एक बज के तीस मिनट तक। फिर बात आती है यात्रा मुहूर्त की, तो पूर्व और उत्तर दिशा में यात्रा करना आपके लिए शुभ साबित होने वाला है। वहीं पे दिशा शूल, जिसके बारे में आज के दिन आज के उपाय में मैं आपको बताऊंगा, एंड में बताऊंगा, वो दिशा शूल के बारे में जब बात करते हैं तो दक्षिण और आग्नेय दिशा यानी कि साउथ ईस्ट दिशा में आपको यात्रा करने से स्वयं को रोकने की जरूरत है। अगर नहीं रोक सकते हैं, बहुत जरूरी है यात्रा करना, तो दही खा करके आप अपनी यात्रा आरंभ करें। फिर बात आती है सूर्योदयकालीन कुंडली में आज के दिन योगों की, तो संख्यादाम योग, वरिष्ठ योग, उभयचर योग, पापकर्तरी योग, भास्कर योग, काहल योग और विमल योग का आपको साथ मिलने वाला है। ये तो हुए राजयोग जो आज आपको साथ देने वाले हैं। पर आज के दिन एक बात आपके साथ में करनी बड़ी जरूरी है, कॉन्फिडेंस की। हर युवक जब एक उम्र में पहुंचता है तो कुछ चीजों का होना बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। सबसे पहला एक नौकरी, दूसरी शादी, तीसरा माँ-बाप का आशीर्वाद। एक उम्र पर ये सभी चीजों की जरूरत पड़ती है। आजकल काफी कुंडलियां देखने के बाद में, काफी लोगों की ये परेशानी जानने के बाद में एक चीज अजीब सी लगती है कि शादी करने में इतनी देर क्यों? हर इंसान अपने करियर के पीछे दौड़ रहा है कि मैं अपने पैरों पर खड़ा हो जाऊं फिर मैं शादी करूंगा। पैसों की गिनती जो है वो ध्यान रखिए, गिनती ही है, गिनती कभी समाप्त नहीं हो सकती। जैसे इन्फिनिटी है, इन्फिनिटी का कोई अंत नहीं है, उसी तरीके से कमाई का कोई अंत नहीं है। कई लोगों की ये परेशानी है कि शादी नहीं करना चाहते हैं, उनको तो सुधारा नहीं जा सकता, पर जो शादी करना चाहता है, शादी करने के लायक है, कमा रहा है, घर परिवार को संभाल रहा है, पर शादी की उम्र आने के बावजूद शादी नहीं हो रही है, सामने से कोई सही रिश्ता नहीं आता है, तो अहरे गहरे को तो हाँ नहीं कर सकते। तो ऐसे में कहीं पे भी बात करें और सामने से रिजेक्शन मिल जाए तो जो इंसान है उसका कॉन्फिडेंस टूट जाता है। स्वयं को लेकर के जो वैल्यूएशन थी कि मैं कितना इंपॉर्टेंट हूं, मैं कितना अच्छा हूं, मैं खूबसूरत दिखता हूं, ये सभी चीजें जो है ये अपने आप में सिमट जाती हैं, कोई काम नहीं आती। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये बात। आप माता-पिता हैं जो ये इस एपिसोड को देख रहे हैं और आपकी संतान है ऐसी जो कि आपकी आंखों का तारा है, पूरी दुनिया उसे सराहती है। दोस्त बोलते हैं कि इससे अच्छा कोई दोस्त नहीं हो सकता, आसपास के सभी लोग बोलते हैं ये तो अपने आप में श्रवण कुमार है। तो ऐसे इंसान की शादी कैसे नहीं हो सकती? बात ध्यान रखिएगा, कभी जब कुंडली देखी जाती है, कुंडली के अंदर ये साफ योग बताए जा सकते हैं कि इस इंसान की शादी देर से होगी और जो समय है वो भी गुजर चुका, पर फिर भी अगर ना हो तो शादी के लिए यहां पे रोका होता है। एक तरफ से एक सेरेमनी होती है जहां पे एक दूसरे को कंफर्म किया जाता है कि हम आपसे शादी ही करेंगे, आपसे ही करेंगे। और ये होने के बावजूद भी अगर शादी टूट जाए, यानी कि रोका टूट जाए, तो क्या बोलेंगे? इंसान अपने आप में चकनाचूर हो जाता है। इस बात को समझने की जरूरत है और इस बात को बहुत ही सीरियसली लेने की जरूरत है। जिन लोगों के साथ में हो रहा है, और अगर आप ये देख रहे हैं तो ध्यान दीजिएगा कि आपके लिए उपाय है। ऐसा नहीं है कि पूरी जिंदगी इसी दौड़ के अंदर लगे रहना पड़ेगा, अपने आप को कम आंकना पड़ेगा। ऐसी गलतफहमी बिल्कुल भी मत रखिएगा। जरूरी नहीं है कि एक नहीं हुआ, दो नहीं हुआ तो तीसरा नहीं होगा। आपको जरूरत है शिवगौरी कवच की। और इस बार ध्यान दीजिएगा कि गणेश चतुर्थी के मुहूर्त पे आपको जरूर धारण करनी है। अगर आप स्वयं के लिए चाहते हैं तो आप धारण कीजिएगा। उपाय लाखों कर लिए हैं, लाखों लोगों से मिल लिए हैं, पर मेरे तक आप अभी नहीं पहुंचे।
न आपने ऐसा कोई उपाय किया जो मैंने बताया, क्योंकि जो मैं उपाय बताता हूं उसके ऊपर डंके की चोट पे मैं बोल सकता हूं कि ये उपाय कारगर है, ये काम करता है। मैं बाकियों के जैसा नहीं हूं जो आपको पेपर पे लिख करके नहीं दे सकता, पेपर पे लिख करके भी देता हूं और बोलता भी हूं कि इससे काम जरूर होगा। अगर आपको भरोसा है मुझ पर जितना मुझे खुद पर भरोसा है, तो इस बार आपको कवच जरूर धारण करना चाहिए। शिव गौरी कवच सिर्फ उन लोगों के लिए नहीं है जिनकी शादी नहीं हो रही, ये उन लोगों के लिए भी है जिनकी शादी हो गई है और चाहते हैं कि शादी के बाद की जो जिंदगी है वो प्यार से बीते, बिना कलह कलेश के बीते। दो अलग घर के लोग एक साथ में रहते हैं, टकराव होगी, पर टकराव किसी चीज को लेकर के जो होती है वो वापस समय पर खत्म भी हो जानी चाहिए। एक के बाद में एक टकराव ही होती जाए और वहां पे वापस आपसी सामंजस्य जो है वो बैठे ही नहीं, तो परेशानियां खड़ी होती हैं। तो ऐसे में आपके लिए भी शिव गौरी कवच एक वरदान सिद्ध हो सकता है। इस बार गणेश चतुर्थी पे स्वयं के लिए आपको जरूर जरूर से मंगवाना चाहिए है एक शिव गौरी कवच और धारण करना चाहिए। अगर आपकी संतान है जो मना करती है नहीं पहन सकता, तो उनको समझाइए कि ये उनके ही भले के लिए है। कितने ही लोगों को देख चुका हूं जो इस समस्या से त्रस्त थे, जब ये उपाय किया है तब उनकी शादी हुई और उसके बाद में आकर के बोलते हैं कि ये पहले क्यों नहीं बताया था। तो पहले तो आप आकर के मुझसे मिले भी नहीं थे। कुछ उपाय होते हैं जो सामने मिल करके या तो फिर मुझे जान करके ही आपको प्राप्त हो सकते हैं। आप इस चैनल को देख रहे हैं, आप इस वीडियो को देख रहे हैं, तभी आपको ये जानकारी मिल सकती है। और ये जब जानकारी मिली है तो इसका उपयोग करना और ना करना ये आपके स्वयं के ऊपर है। आइए अब बात करते हैं आज के राशिफल की, और सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। मेष राशि के लिए राशि भाव से फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, वहीं पे वध तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 21 डॉट्स हैं, जो ओवरऑल सिचुएशन में आज के दिन 35% सपोर्ट देने का काम करेंगे। फोर्थ हाउस का चंद्रमा अपने आप में नेगेटिव है, वध तारा का साथ जो मिलता है ये उस नेगेटिविटी को एम्पलीफाई करने का काम करता है, बढ़ाने का काम करता है, जिसके कारण आज के दिन मन ना लगना, कोई भी डिसीजन लेने में असमर्थ महसूस होना, काम करने के अंदर दो दिमाग का जो इंसान होता है वैसा महसूस करना, करूं कि नहीं करूं, ये चीजें आज के दिन आपको देखने को मिल सकती है। और ऐसे समय में खास तौर पे इंसान फ्रस्ट्रेट होना, गुस्सा होना, खुद के साथ में उदास होना, ये सब चीजें देखी जाती है। कई बार जब हम बोलते हैं कि उदास हूं पर मालूम नहीं है क्यों, ये जो सेंटेंस जब यूज किया जाता है आप समझ लीजिए कि फोर्थ हाउस का चंद्रमा और वध तारा का साथ साथ में है। ऐसे समय में आज उंगली उठना, बड़े-बड़े लोगों के साथ में जो आप बात करते हैं उनके लिए हंसी का पात्र बन जाना, यानी कि आपके मुंह से कुछ ऐसा निकल जाए या तो फिर आपकी कोई ऐसी हरकत हो जाए जिसके कारण लोग आप पर हंस दें, तो ये चीज़ आपको बिल्कुल भी स्वीकार नहीं होती हुई आज के दिन नजर आने वाली। ऐसे समय में माताजी की सेहत को लेकर के, अपने लाइफ पार्टनर की सेहत, यानी कि घर के अंदर जो महिलाएं हैं उनकी सेहत को लेकर के आपको ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है। कहीं ना कहीं पे उनकी सेहत के कारण डॉक्टर के चक्कर काटना आपको पड़ सकते हैं, जिसके कारण ऑफिस से छुट्टी लेना, बीच में निकल जाना, ये सभी चीज़ें देखी जा सकती है। ऐसे समय में कोई भी स्पेशल आपकी प्लानिंग है जिसको एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो आज के दिन मत कीजिएगा। एक बार कन्या राशि का चंद्रमा आने दीजिए, उसके बाद में आप शुरू करेंगे तो लगातार आपको पॉजिटिव टाइम पीरियड जरूर देखने को मिलेगा। आज शुभ रंग जो है वो रहेगा आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए राशि भाव से थर्ड हाउस में चंद्रमा है, शेम तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में शानदार अड़तीस डॉट है। ओवरऑल सिचुएशन हंड्रेड परसेंट पॉजिटिविटी की होती है और थर्ड हाउस का चंद्रमा खास तौर पे इन्वेस्टमेंट्स के लिए जाना जाता है। आज के दिन चाहे आप शेयर मार्केट में, कमोडिटी मार्केट में, जिस भी मार्केट में इन्वेस्टमेंट का काम करते हैं या तो फिर बुलियन मार्केट जो होता है उसके अंदर करते हैं, ऐसे समय में जो भी इंसान प्रॉपर्टी परचेज और सेल करने का भी काम करे, यानी कि प्रॉपर्टी खरीदता है, उसको डेवलप करता है, उसके बाद में बेच देता है, जो ये काम करने वाले लोग हैं उनके लिए भी आज का दिन सुपर सक्सेस का रहने वाला है। ऐसे समय में खुशी के तौर पे अच्छी शॉपिंग करना, ज्वेलरी परचेज करना, अपने घर वालों को खुश करने की तरफ अपने आप को आगे बढ़ाना, ये सभी चीज़ें देखी जा सकती है। सफलता आपको अच्छी मिलेगी, कमाई आज के दिन अच्छी होगी और ऐसे समय में खासतौर पे खुद के अंदर कॉन्फिडेंस होता है, खुद के अंदर जो विश्वास होता है वो और ज़्यादा गहरा जाता है और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है। ये आपको बहुत ज़्यादा आज के दिन खुश करने का भी काम करेगा और कहीं ना कहीं पे आप अपने आप को जब कंपेयर करेंगे अपने पुराने सेल्फ से कि पहले आप कैसे थे और आज कैसे हैं, तो उन चीज़ों को लेकर के भावुक भी होते हुए नजर आ सकते हैं, जो एक तरफ से अच्छी चीज़ है। जो आपने ये यात्रा की है, इतनी बड़ी जो आपने डिस्टेंस पार किया है, ये एक्चुअल में काबिल तारीफ है। आज के दिन शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लिए राशि भाव से सेकंड हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी थ्री डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहाँ पे 80% सपोर्ट की है। ऐसे में बिना बात के खर्चे करना, गलत लोगों के साथ में उठना बैठना, इन दो चीज़ों से आपको बच करके रहना है। जो भी उम्र में बड़े हैं, यानी कि वृद्ध अवस्था बोलिए, सीनियर सिटीजन बोलिए, तो उनको अपनी आंखों को लेकर के एक बार आज के दिन चेकअप के लिए ज़रूर जाना चाहिए। अगर आपने पिछले दो महीने में ही ऐसा कर लिया है तो आज के दिन करने की ज़रूरत नहीं है, पर अगर नहीं किया है तो आज के दिन ज़रूर कीजिएगा। ऐसे समय में थकान होना, आलस आना, ये चीज़ें आपको ज़्यादा काम करने से रोकने की कोशिश कर सकती है। इससे आपको बच कर के रहना है और ख़ास तौर पे आज के दिन दूसरे लोगों की बातों में आने से खुद को रोकना है। दिन आपका सक्सेसफुल रह सकता है, आप अच्छी कमाई भी कर सकते हैं, वापस घर पे लौटेंगे, खुश होकर के लौटेंगे, घर से कोई परेशानी देखने को नहीं मिलेगी। पर बाहर के लोगों को अगर आपने ये राइट दिया कि आपको गुमराह कर दें, आपके ऊपर हावी हो जाएं या आपके कान भरने का काम कर लें, तो ऐसे में आपके घर के मेंबर्स के खिलाफ ही आपको भड़काया जा सकता है। जो आप काम कर रहे हैं उसी के अंदर आपको गुमराह किया जा सकता है, कंफ्यूज किया जा सकता है, जिससे आप स्वयं का नुकसान कर बैठें। तो इस चीज से आपको बचना है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर एट। अब बात करते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि के लिए राशि भाव में ही चंद्रमा है, साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिव है। ऐसे में भाग्योदय बोलिए, अच्छे कोइंसिडेंसेस बोलिए, लकी डे बोलिए, अच्छे इनकम का दिन बोलिए, एनर्जेटिक डे बोलिए, तो ये सभी चीज़ें आज के दिन आपके लिए ज़रूर है। अच्छी नींद होना, सेटिस्फैक्ट्री डे होना, सेटिस्फैक्शन से ज़्यादा बेहतर दिन होना, मैं तो ये बोलूँगा आपके लिए कि सेटिस जो आप एक्सपेक्ट करते हो कि मेरे पास में सौ रुपये आज के दिन आ जाना चाहिए, तो सौ की जगह एक सौ दस ही आपके हाथ में लाएंगे, इस चीज़ की गारंटी है। इस चीज़ के साथ में आप अपना दिन बिताइए, बिना किसी टेंशन के बिताइए। जो आप काम कर रहे हैं पूरे लगन से करते हैं, पूरी मेहनत करते हैं, तो आज के दिन सक्सेस आपको ज़रूर मिलेगी। ऐसे समय में नौकरी करने वाला जो इंसान है वो थोड़ा थक ज़्यादा सकता है, प्रेशर में ज़्यादा रह सकता है, पर फिर भी अपने आप को प्रूव करने के लिए आज के दिन जो भी काम करेगा, जो भी मेहनत करेगा, उसके अंदर उसको ज़रूर रिकॉग्नाइज किया जाएगा। ऐसे समय में अपने लाइफ पार्टनर से सुख बोलिए, अपने माता-पिता से सुख बोलिए, भाई बहनों का सुख बोलिए, अच्छे वाहन का सुख बोलिए, सभी चीज़ें आज के दिन आपको ज़रूर देखने को मिलेगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए राशि भाव से ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ थर्टी फाइव परसेंट सपोर्ट की बनती है, क्योंकि प्रत्यारी तारा नेगेटिव है, ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा अपने आप में नेगेटिव बोला ही जाता है, तो इसके कारण डर और बेचैनी का माहौल बनना, कहीं ना कहीं पे गवर्नमेंट से कोई नोटिस आना या तो फिर गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव कोई आ जाना जो सिर्फ और सिर्फ परेशान करने के मुद्दे से ही आए। दिमाग में सोच रखा है कि इस इंसान को परेशान करना है, किसी ने उसको काम पे लगाया है, तो ऐसे में आज के दिन आपको परेशान जरूर करने का काम हो सकता है। ऐसे में चाहे रिश्तेदार बोलिए, चाहे दोस्त बोलिए, उनके साथ में गलतफहमी के कारण रिश्तों में दरार आना और उसके लिए स्वयं को ही यहाँ पे ब्लेम करना, ये चीज देखने को मिलेगी। ऐसे समय में बिना बात के कामों से कोई भी यात्रा मत कीजिएगा जो आपको काम का है नहीं, जिससे आपको फायदा होगा नहीं। किसी और के लिए, किसी और को फेवर के तौर पे आप अपनी यात्रा करें, अपना फ्यूल जलाएं, ये चीज़ करने की गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। जिस चीज़ से आपको फायदा हो सकता है सिर्फ उस तरफ कार्य कीजिए, तो आज का दिन कुछ बोला जा सकता है कि आपके सपोर्ट में रह जाए। ऐसे समय में हेल्थ वाइज थोड़ी बहुत समस्याएं देखने को, खास तौर पे यहाँ पे जो समस्याएं हैं वो वायरल फीवर बोलिए, मौसमी बीमारी बोलिए, इसके कारण आपको देखने को मिलने वाली है। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन।
अब बात करते हैं कन्या राशि की, तो कन्या राशि के लिए इलेवेंथ हाउस का चंद्रमा है, संपत तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स, ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिव। ऐसे समय में अगर आपके अगेंस्ट में कोई भी कोर्ट केस, फैमिली कोर्ट में कोई केस, या तो फिर जो डोमेस्टिक कोई केस चलता है, वो कोई केस के अंदर आज के दिन आपको ब्रेक थ्रू मिल सकता है। आपके हित में यहाँ पे जो डिसीजन है वो लिया जा सकता है। ऐसे में जीवन में सुख शांति आना, अच्छे लोगों से मुलाकात होना, जो काम करते हैं उसमें सफलता मिलना, अच्छी इनकम होना, ये सभी चीज़ें देखी जा सकती है। ऐसे में इंसान स्वयं को बहुत ज़्यादा खुश पाता है बिना किसी रीज़न के। यानी कि अगर कोई आपसे पूछे कि आज मुस्कुरा क्यों रहे हो, तो मालूम नहीं है, बस अच्छा लग रहा है। और वो मुस्कुराहट जो है आपकी, वो इतनी ज़्यादा मैग्नेटिक है, इतनी ज़्यादा स्ट्रांग है कि आसपास के लोगों को खींच करके आपकी तरफ लेकर के आ सकती है। आपके काम जो हैं वो सिर्फ एक मुस्कान से पूरे हो सकते हैं। तो इस तरफ आपको बढ़ते रहना है। आज के दिन जो भी कन्या राशि का इंसान खास तौर पे प्रॉपर्टी की सेल या परचेज करने वाला है, तो उनके लिए ये सौदा जो है ये लाभकारी सिद्ध होने वाला है, अच्छा सिद्ध होगा। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीच कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लिए टेंथ हाउस का चंद्रमा है, शेम तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिव है। ऐसे में तुला राशि जानी जाती है नाप तोल के काम करने वाली। जो मिला है उतना ही वापस दूंगा, जो काम किया है उतना वापस मिलना चाहिए। डिसीजन जो है लेट लेता है, पर लेता जो है वो बहुत सोच समझ करके लेता है। तो यही चीज आज के दिन आपके लिए आपके हित में होगी, आपके लिए फेवरेबल होगी, चाहे आप बिजनेस की बात कीजिए, नौकरी की बात कीजिए, या तो फिर किसी को जवाब देने की बात कीजिए। जो काम किया है उसका पूरा का पूरा आपको आज के दिन फल जरूर मिलेगा। वैसे समय में कोई भी नया काम भी शुरू करना चाहते हैं तो वो भी आपके लिए सफलता देने वाला ही रहने वाला है। आज के दिन परिवार की बात कीजिए, अपने लाइफ पार्टनर की बात कीजिए, अपने बच्चों की बात कीजिए, अपने भाई बहनों की बात कीजिए, तो सबसे बहुत अच्छी बॉन्डिंग रहेगी। और कहीं ना कहीं पे इस बॉन्डिंग के कारण कहीं बाहर डिनर पे जाना, अच्छा फैमिली टाइम स्पेंड करना, इस तरफ आपका झुकाव देखने को मिल सकता है। सेटिस्फैक्शन की बात करें, खुश रहने की बात करें, तो सभी चीज़ें देखने को मिलेगी। और ऐसे समय में खास तौर पे अगर आपके ऑफिस में प्रमोशन की बात चल रही है, या तो फिर कहीं ना कहीं पे जो परफॉर्मेंस है उसको नापा जा रहा है कि किसने कितना टारगेट पूरा किया है, तो उस कारण भी आपका नाम आज के दिन सबसे टॉप पे आ सकता है और ये अच्छा होगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के लिए राशि भाव से नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ और अष्टक वर्ग में thirty one dots. Overall situation अगर हम यहाँ पे देखें तो फोर्टी परसेंट सपोर्ट की है। तो ऐसे में आज के दिन सरकारी काम करने वाले, सरकारी कंपनी में रहने वाले या तो फिर जो सरकार के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको आज के दिन परेशानियां ज्यादा देखने को मिल सकती है। किसी वीआईपी के आने के कारण आपका कार्यभार बढ़ जाए, ये देखने को मिल सकता है। ऐसे में भय और दबाव की सिचुएशन बनना, कहीं ना कहीं पे आप पे प्रेशर बहुत ज़्यादा होना जिसके कारण फैमिली को टाइम ना दे पाएं, ये आपको परेशान कर सकता है। और ऐसे में परिवार से भी ताने सुनने पड़ेंगे और जहां पे काम करते हैं वहां से भी आपके ऊपर दबाव बनाया जा सकता है, जिससे न घर का न घाट का वो वाली सिचुएशन बन सकती है। इसके लिए आप अपने आप को मेंटली तैयार रखिएगा। आज के दिन छाती का दर्द हुआ, सांस लेने में परेशानी हुई, पैरों के अंदर कहीं ना कहीं पे बहुत ज़्यादा दर्द उत्पन्न होना, ये सभी चीज़ें देखी जा सकती है। और इनके लिए आपको पहले ये चीज़ बता रहा हूँ कि आप अपने आप को प्रिपेयर कर सकें। ऐसे में शुभ रंग आज के लिए रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। अब बात करते हैं धनु राशि की, तो एट्थ हाउस का चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहाँ पे बन जाती है 80% सपोर्ट की। आज के दिन चाहे गुस्सा हो, चाहे फ्रस्ट्रेशन हो, चीखने चिल्लाने की इच्छा हो रही है, सामने जो आपने काम बोले हैं वो उस तरीके से ना हुए। नॉर्मली अगर आप देखें तो आप ऐसी सिचुएशन में चीख पड़ते हैं, चीज़ें तोड़ना शुरू कर देते हैं, पर आज के दिन अपने आप पे कंट्रोल जो है वो आपका बहुत ज़्यादा रहने वाला है और इस चीज़ को अप्रिशिएट ज़रूर किया जाएगा। आसपास वाले भी जानते हैं कि उनके हाथों से गलती हुई है और वो इस चीज़ के लिए भी तैयार थे कि आपका रिएक्शन क्या होगा, पर वो रिएक्शन ना आने पर अपने आप ही लज्जत महसूस होना ये देखा जा सकता है। और कहीं ना कहीं पे इस चीज़ के कारण आप ये बोल सकते हैं कि आप अंदर ही अंदर घुट बहुत रहे हैं, पर आपके साथ में जो आपके साथ में काम करने वाले हैं, आपके परिवार वाले हैं, वो उस चीज़ को समझ करके उस चीज़ को सुधारने की कोशिश करेंगे। ऐसे में नुकसान थोड़ा बहुत हो सकता है, पर ऐसा कुछ भी नहीं जिसे आप झेल ना पाएं। आज हेल्थ वाइज आपको ज़्यादा समस्याएं देखने को मिलेगी। ऐसे में हेल्थ को लेकर के ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है। और जो भी यात्रा करते हैं, ऐसी यात्रा में अपना फोकस जो है ड्राइविंग पे रखें तो ज़्यादा बेहतर है। सोच समझ करके चलाएं गाड़ी, ज़्यादा बेहतर है। अगर कोई और ही चीज़ दिमाग में चल रही है, ध्यान कहीं और है और गाड़ी चला रहे हैं, गाड़ी चलाते हुए झपकियाँ आ रही है या तो फिर ध्यान नहीं चल रहा है, तो ऐसे में गाड़ी रोक देना, गाड़ी से उतर करके पब्लिक ट्रांसपोर्ट में चढ़ जाना, ये आपके लिए ज़्यादा सही रहेगा, आपके स्वास्थ्य के लिए भी, आपके इनकम के लिए भी और कहीं ना कहीं पे आपके परिवार वालों के लिए भी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि के लिए राशि भाव से सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, अष्टक वर्ग में तैंतीस डॉट है जो बहुत ज्यादा पॉजिटिव है, पर जन्म तारा का साथ मिलने से यहाँ पे बोला जा सकता है कि 20% की गिरावट देखने को मिलेगी। तो ऐसे में भी 80% आज का दिन पॉजिटिव है। जो भी नया बिजनेस करने वाला है या तो फिर जिसका काम ही इंफॉर्मेशन पे चलता है, टिप्स पे चलता है या तो फिर आसपास की टेक्नोलॉजी पे चलता है, तो उन लोगों के लिए आज का दिन शानदार रहने वाला है, बहुत ही अच्छा रहने वाला है। जो भी लोग टेलीकॉम इंडस्ट्री से, कंप्यूटर इंडस्ट्री से, कंप्यूटर रिपेयर का काम, सॉफ्टवेयर मैन्युफैक्चरिंग का काम, चिप मैन्युफैक्चरिंग का काम करते हैं या तो फिर जो भी IT related काम करते हैं, उनके लिए आज का दिन शानदार बीतने वाला है। ऐसे में अच्छी कमाई तो देखने को मिलेगी ही, कहीं ना कहीं पे आज के दिन ऐसी चीज़ें मिल सकती है जो अपने आप समय के साथ में आपकी अप्रिशिएट होती जाए, उसमें इंक्रीमेंट होता जाए। चाहे शेयर्स की बात कीजिए, चाहे गोल्ड की बात कीजिए, प्रॉपर्टी की बात कीजिए, तो जो चीज़ें अपने आप समय के साथ में अप्रिशिएट होती जाती है उन चीज़ों को आज के दिन आप पा सकते हैं। ऐसे समय में अच्छा आपको अप्रिसिएशन मिलना, जहां पे आप चाहते हैं वहां पे आपको ट्रांसफर दे दिया जाए, आपकी बोली हुई बात को मना ना किया जाए, तो ये सभी चीज़ें आज के दिन आपको देखने को मिलेगी और कहीं ना कहीं पे आपको इन चीज़ों सेटिस्फैक्शन आज के दिन बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। शुभ रंग रहेगा पीच कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लिए राशि भाव से सिक्स हाउस में चंद्रमा है, सत्ताईस डॉट है अष्टक वर्ग में, पर जन्म तारा का साथ है, तो ऐसे में सिक्सटी सेवन परसेंट आज का दिन आपके लिए पॉजिटिव है। आज का दिन अच्छी कमाई होना, जो चाहते हैं उस चीज का आपको मिलना, यंगस्टर्स के लिए ऑपोजिट सेक्स के साथ में अच्छी दोस्ती होना, अच्छी बातचीत होना, अच्छी बॉन्डिंग बनना, ये सभी चीज़ें देखी जा सकती है। ऐसे में सुखी पूर्वक जीवन बिताना, व्यतीत करने की बात हो, अच्छी यात्राओं की बात हो, परिवार के साथ में एकजुट होकर के टाइम स्पेंड करने की बात हो, तो ये सभी चीज़ें देखने को आज के दिन मिल सकती हैं। ऐसे समय में खास तौर पे जो भी इंसान कॉस्मेटिक इंडस्ट्री से या तो फिर फैंसी स्टोर की दुकान चलाता है, कैमरे की दुकान चलाता है या कैमरामैन है, किसी भी तरीके से एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के अंदर इन्वॉल्व है, तो उनके लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा पॉजिटिव बोला जा सकता है। आप अगर आज कोई परफॉर्मेंस देने वाले हैं तो आपकी शानदार परफॉर्मेंस रहेगी, उसको आपको याद किया जाएगा। शुभ रंग रहेगा रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। अब बात करते हैं मीन राशि की, तो फिफ्थ हाउस का चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में सत्ताईस डॉट्स हैं जो ओवरऑल दिन को आपके लिए पचहत्तर परसेंट सपोर्ट का बनाते हैं। ऐसे में फिफ्थ हाउस का चंद्रमा है जो कि बच्चों की बीमारी के लिए जिम्मेदार हो सकता है, आपके अंदर एसिडिटी का कारण बन सकता है, कहीं ना कहीं पे जो गर्भवती महिलाएं हैं उनके लिए परेशानी खड़ी कर सकता है, तो इसके लिए पहले ही तैयार रहें। जो भी लोग जिनकी आदत है हर शाम को शराब पीने की, हर शाम को कोई ना कोई नशा करने की, जुआ खेलने की, सट्टा खेलने की, या तो फिर कहीं ना कहीं पे बोली लगाने की, तो ये जो करने वाले लोग हैं इनको आज के दिन घर के अंदर रहना ज़्यादा हितकर सिद्ध हो सकता है। कहीं ना कहीं पे आपके फ़ायदे के लिए हो सकता है, क्योंकि बाहर निकले तो अपना नुकसान कर बैठेंगे। इसके लिए आप ज़रूर आज के दिन अपने आप पे बहुत ज़्यादा कंट्रोल रखें। मेंटली परेशान भी होना पड़ सकता है और ख़ास तौर पे ऐसी चीज़ों को लेकर के परेशान होंगे जो है भी नहीं। दिमाग में सिचुएशंस बनाएंगे, घर के अंदर छोटी सी कोई बात हुई है, उसके अंदर अपने आप ही राई का पहाड़ खुद के दिमाग में बना लेंगे, उस चीज को लेकर डिप्रेस हो जाएंगे और कोई पूछेगा तो बोल भी नहीं सकते कि हुआ क्या है। जब बोलेंगे तो खुद को महसूस होगा कि कितनी ज्यादा मैंने मूर्खता वाली बात की है। तो इन चीजों से खुद को परेशान मत कीजिएगा, ये मेरी आपको राय है। आप इसको माने तो आज का दिन बेहतर हो सकता है, ना माने तो जैसा दिन है वो तो बीतना ही है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि दिशाशूल क्या होता है। क्यों बड़े बुजुर्ग तिथि देख करके आने जाने की रोक टोक करते थे। आज की युवा पीढ़ी भले ही उन्हें आउटडेटेड कहे, लेकिन बड़े सदा बड़े बड़े ही रहते हैं। इसलिए आदर करें उनकी बातों का, उनको समझने की कोशिश करें। दिशाशूल समझने से पहले हमें दस दिशाओं के विषय में ज्ञान होना बहुत जरूरी है। हम सब ने पढ़ा है कि दिशाएं चार होती है, यानी कि पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। पर जब हम उच्च शिक्षा ग्रहण करते हैं तो ज्ञात होता है कि वास्तव में दस दिशाएं हैं: पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। उत्तर पूर्व यानी कि ईशान दिशा, उत्तर पश्चिम यानी कि वायव्य दिशा, दक्षिण पूर्व यानी कि आग्नेय दिशा, दक्षिण पश्चिम यानी कि नैऋत्य दिशा, आकाश और पाताल। ये दस दिशाएं होती। सनातन धर्म के ग्रंथों में सदैव दस दिशाओं का ही वर्णन किया गया है। जैसे हनुमान जी ने युद्ध में इतनी आवाज की कि उनकी आवाज दसों दिशाओं में सुनाई थी। हम ये भी जानते हैं कि प्रत्येक दिशा के देवता होते हैं। दसों दिशाओं को समझने के पश्चात अब हम बात करते हैं वैदिक ज्योतिष की। ज्योतिष शब्द ज्योति से बना है, जिसका भावार्थ होता है प्रकाश, उज्जवल। वैदिक ज्योतिष में अत्यंत विस्तृत रूप में मनुष्य के जीवन की हर परिस्थिति से संबंधित विश्लेषण किया गया है, एनालिसिस किया गया है, रिसर्च की गई है कि मनुष्य यानी कि इंसान यदि इसको तनिक भी समझ ले, यानी कि इंसान इसे थोड़ा भी समझ ले, तो वो अपने जीवन में उत्पन्न होने वाली बहुत सारी समस्याएं जो है, प्रॉब्लम्स है, उससे बच सकता है और अपना जीवन सुखी बना सकता है। अब बात आती है दिशाशूल होता क्या है। तो दिशाशूल वो दिशा है जिस तरफ यात्रा नहीं करनी चाहिए। हर दिन किसी एक दिशा की ओर दिशाशूल होता है। सोमवार और शुक्रवार को पूर्व दिशा में, रविवार और शुक्रवार को पश्चिम दिशा में, मंगलवार और बुधवार को उत्तर दिशा में, गुरुवार को दक्षिण दिशा, सोमवार को और गुरुवार को दक्षिण पूर्व यानी कि आग्नेय दिशा, रविवार और शुक्रवार को दक्षिण पश्चिम यानी कि नैऋत्य दिशा और मंगलवार को उत्तर पश्चिम वायव्य दिशा में। बस अब बात आती है बुधवार की और शनिवार की। तो इस दिन दिशाशूल दोष उत्तर पूर्व यानी कि ईशान दिशा में लगता है। पर यदि एक ही दिन यात्रा करके इसी दिन वापस आ जाना हो तो ऐसी दशा में दिशाशूल का विचार नहीं किया जाता। पर यदि कोई आवश्यक कार्य हो और उसी दिशा की तरफ यात्रा करनी पड़े, जिस दिन वहां दिशाशूल हो, तब ये उपाय करके यात्रा करना आपका बचाव कर सकता है। रविवार के दिन पे आप दलिया खा सकते हैं या तो फिर घी खा करके अपनी यात्रा कर सकते हैं। सोमवार के दिन कांच को देख सकते हैं, शीशे को देख सकते हैं, दर्पण को देख करके फिर अपनी यात्रा आरंभ कर सकते हैं। यहाँ पे बात ध्यान दीजिएगा, सुबह उठ करके नहाने के उपरांत आप अपने आप को तैयार होते हुए कांच में देखते हैं, वो कांच नहीं बोल रहा हूं। जब आप यात्रा के लिए बाहर निकल रहे हैं, यात्रा पे बाहर निकलने से जस्ट पहले अपने आप को शीशे में देखें, फिर निकलें। मंगलवार के दिन कसे गुड़ खा करके आप अपनी यात्रा आरंभ करें। बुधवार के दिन तिल हुआ, धनिया हुआ, ये खा करके अपनी यात्रा आरंभ करें। गुरुवार को दही खा सकते हैं, शुक्रवार को जौ खा करके आप अपनी यात्रा आरंभ कर सकते हैं। वहीं पे शनिवार के दिन अदरक या तो फिर उड़द की दाल खा करके आप अपनी यात्रा आरंभ कर सकते हैं। साधारण रूप से देखा जाए तो दिशाशूल का इतना विचार नहीं किया जाता, पर यदि व्यक्ति के जीवन का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम है, यानी कि जैसे मैं, मेरे पिताजी टूर पे निकलते हैं, शहर शहर जाते हैं, तो ऐसे में दिशाशूल देखने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि आपकी यात्रा जिस दिन शुरू हो रही है वहां से आप सेम दिन वापस नहीं आएंगे, चार पांच दिन बाद में, हफ्ते भर बाद में, दस दिन बाद में वापस घर लौटेंगे। तो ऐसे में दिशाशूल देखा जाता है। इसका ज्ञान होने से व्यक्ति जो है अपने मार्ग में आने वाली बाधाएं हैं उनसे बच सकता है। आशा करते हैं कि आपके जीवन में ये उपयोगी सिद्ध हो और इसका लाभ उठा करके आप अपने दैनिक जीवन में सफलता प्राप्त करें। पर आप में से जिन लोगों को लगता है ये ढकोसला है, जो मानते हैं कि इसका कोई तथ्य नहीं है, आधार नहीं है, कोई रिसर्च नहीं है, जो ऐसा मानने वाले हैं, उनसे मेरी एक विनती है। राहुकाल का आप समय यहां पे देख रहे हो, आप टूर पे भी निकलने वाले हो, तो एक बार नए बिजनेस की शुरुआत राहुकाल के समय में करके देखिए। टूर पे निकलने वाले हैं, जिस दिन दिशाशूल जहां पे बताया गया है उसी दिशा में निकल करके देखिए, तो एक बार आपको स्वयं को मालूम चलेगा कि क्या इसका असर पड़ता है और क्या नहीं पड़ता। जब आप अचानक से बोलेंगे मैं ऐसा क्यों करूं, तो समझ में आ जाएगा आपको कि आप इन चीजों में विश्वास पूरा करते हैं, अपने भले के लिए जरूर जाना चाहते हैं, पर जैसे ही मालूम है कि इस तरफ खतरा है, इस तरफ जाने पे नुकसान होगा, तो नुकसान से बचने की पूरी कोशिश करेंगे। तो यहां पे यह निश्चित हो जाता है कि आपका जो डिबेट है, उसका जो आधार है वही गलत है, झूठा है। तो ऐसे में चीजों को एक्सेप्ट करना, समझना, स्वीकारना यह जरूरी है।
हर चीज पे, खास तौर पे सनातन धर्म पर, उनके उसूलों पर, हमारे ग्रंथों पर उंगली उठाना बंद कर दीजिए। आशा करता हूं कि आपको आज का एपिसोड पसंद आया होगा। कभी-कभार इन चीजों को लेके भावुक जरूर हो जाता हूं, क्योंकि कमेंट में कुछ ऐसी बातें लिखी होती है जो बिल्कुल पसंद नहीं आती। मुझ पर उंगली उठाए चल सकता है, मेरे धर्म पर उंगली उठाए ये मुझे बिल्कुल भी स्वीकार नहीं है। हमेशा की तरह यही प्रार्थना करता हूं आप सभी के लिए जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं कि आप और आपका परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बूढ़ों का साथ और आशीर्वाद हमेशा आपके साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।